हेलो डियर स्टूडेंट, जय हिंद, जय राजधानी। मैं doctor Ramesh Yadav, Rajdhani education group Pachkodiya Jobner Jaipur से स्वागत करता हूं पेडी क्रॉप्स की दुनिया में। मतलब पेडी क्रॉप्स पढ़ रहे हैं। एक्चुअली शाम को थोड़ा सा व्यस्तता रहती है, इसलिए एक, एक दो दिन के लिए थोड़ा सा क्लास इधर उधर रहेंगी। उसके बाद वापस वही टाइमिंग रहने वाला है, एग्जैक्ट सिक्स ओ क्लॉक पेडी का, दो बजे अभी जो वीड वाला चल रहा है उसका, दो चार छः वो का वही पहले वाला टाइम टेबल रहेगा, केवल एक दो दिन के थोड़ा डिस्टर्बेंस रहेगा। तो सभी का स्वागत है, सभी को वेलकम, सभी को वेरी गुड आफ्टरनून, नमस्कार, सत श्री अकाल, जय Rajdhani, welcome to all of you. और लास्ट टाइम हम लोगों ने पेडी में लगभग कर लिया था, केवल उसकी डिजीजेज और इंसेक्ट बाकी थे, इंसेक्ट और डिजीजेज वाला पोर्शन बाकी था, बाकी सारा का सारा हो गया था। तो let's start without wasting a second. लो भाई, पर्दा खुल गया है और ये आ गए मुख्य कीट। एक बार उसको बंद करके बेटा, हो गया। चलिए भाई, बहुत बहुत धन्यवाद। और ये इंसेक्ट आज पढ़ेंगे भाई, बधाई हो जिनके पास बुक पहुंच गई है, जो बच्चे भाई काम नहीं कर रहा मानसी, कमेंट्स नहीं दिख रही। तो पहला कीट है, उसका नाम है तना छेदक या पीला तना छेदक। तो ये दे दे यार, पीला तना छेदक हो गया। कर इसको। हम्म, पीला तना, इसको नीचे करेंगे, ये बिल में आ रही है बीच में कम हमेशा यार क्या, क्या? पीला तना छेदक, पीला तना छेदक कह दो, येलो स्टेम बोरर कह दो, और इसका जूलॉजिकल नेम होता है Scirpophaga incertulas, Scirpophaga incertulas, yes, yellow stem borer. Family, इसका जो ऑर्डर होता है, ऑर्डर होता है लेपिडोप्टेरा, फैमिली होती है क्रेम्बिडी। तो हम लोग पढ़ रहे हैं धान के मेजर पेस्ट कौन से लगते हैं, मतलब कौन कौन से इंसेक्ट लगते हैं। तो पहला आपके बीच है जिसका नाम है सिरपोफागा इंसर्टुलस, और उसका yellow stem borer normal name है, राइट है भाई। ये धान का मेजर इंसेक्ट है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि धान का मुख्य कीट है yellow stem borer Scirpophaga incertulas, yellow stem borer Scirpophaga incertulas, right है। एकल बक्सी है, धान के अलावा ये किसी में भी नहीं लगता। दोनों ही वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, राइट है भाई। बंद करो।
दोनों ही बहुत मोस्ट। अब मैं आपको दिखाता हूं कैसा है ये येलो स्टेम बोरर। तो पेश है आपके सामने येलो स्टेम बोरर, ये इसका लार्वा है, ये इसका इंसेक्ट है, मतलब बड़ा इंसेक्ट है, राइट है। हाँ, तो ये वाला बेसिक जानकारी है। Yellow stem borer Scirpophaga incertulas, Lepidoptera order का है, क्रेम्बिडी फैमिली का है, मेजर कीट है। आने वाला क्वेश्चन एग्जाम में ये कि धान का मुख्य कीट है, धान का मुख्य कीट है, तो आंसर आएगा येलो स्टेम बोरर या सिरपोफागा इंसर्टुलस। एकल बक्सी है, मतलब इसके अलावा किसी और को नहीं खाता है, सिर्फ और सिर्फ धान के ऊपर ही लगने वाला कीड़ा होता है, राइट है भाई। चलिए अब क्या डैमेज करता है वो देख लेते हैं। एक तो ये क्या करता है, देखो पर्ण का जो शीर्ष भाग है, पर्ण का जो टिप पार्ट है ना, उस पर भूरे रंग के अंडे दे देता है, तो वहां पर भूरे रंग के अंडे दिखाई देते हैं। इसके अलावा जो बढ़ रहा हुआ तना है, वृद्धि कर रहा हुआ तना है, उसके ऊपर कैटरपिलर क्या कर देते हैं, बीच बीच के पार्ट को खा जाते हैं, और बीच बीच के पार्ट को खाने को कहते हैं डेड हार्ट। डेड हार्ट आप देख सकते हैं कैसे, ये देखो अंदर से देखिए जर्र से कैसे घुसा जा रहा है और अंदर से पूरा का पूरा जो लार्वा है वो लार्वा पूरे के पूरे तने को अंदर से खा गया है। मतलब इसका जो हार्ट है, मेन पार्ट है, बीच वाला पार्ट है, उसको इसने खोखला कर दिया है। इस घटना को कहते हैं डेड हार्ट। तो जो पर्ण का शीर्ष पार्ट मतलब tip part of the leaves है, वहां पर तो बुरे रंगों, बुरे रंग के अंडों का समूह दिखाई देता है। और जो तना, ग्रोइंग तना है, मतलब जो स्टेम जो ग्रोथ कर रहा है, उस पर कैटरपिलर, कैटरपिलर कहते हैं इसके लार्वा को। कैटरपिलर क्या होता है बेटा, अंडे से निकलने वाली जो अवस्था होती है लार्वा, उसको कैटरपिलर भी कहते हैं, कैटरपिलर के नाम से जानते हैं, राइट है भाई। अगर ज्यादा प्रकोप हो गया, मान लो ये डेड हार्ट कौन करता है, ये क्वेश्चन है इसका, हालांकि डेड हार्ट बहुत इंसेक्ट करते हैं वो जरूरी नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट डेड हार्ट यहां पर कौन कर रहा है, येलो स्टेम बोरर। इसके बाद ज्यादा ही प्रकोप हो गया तो फिर दाने ही नहीं आएंगे, बिना दानों का पेनिकल होगा, है ना, जो बाली होगी पेनिकल होगा या पुष्पक्रम होगा, उसमें दाने नहीं आएंगे। इसको व्हाइट हेड कहते हैं। फिर, फिर एक नया टेक्निकल टर्म आ गया व्हाइट हेड, कि हेड या पेनिकल है उसके अंदर कुछ है ही नहीं, व्हाइट है वो, या व्हाइट ईयर कह देते हैं, सफेद बाली भी कह देते हैं इसको, ठीक है भाई। और पौधे को अगर आप हाथ से खींचोगे ना तो आसानी से निकल के आ जाएगा। और बासमती किस्मों में तो ये बहुत ज्यादा नुकसान करता है, बासमती किस्मों में तो ये बहुत ज्यादा नुकसान करता है, राइट है भाई। तो मुझे लग रहा है शायद मैं समझाने में कामयाब रहा हूं। एक बार फिर से आप देख लीजिए, इस समय आप जो पढ़ रहे हैं उस इंसेक्ट का नाम है येलो स्टेम बोरर। ये धान का मेजर इंसेक्ट है, धान का मेजर इंसेक्ट है। इसका नाम सिरपोफागा इंसर्टुलस होता है, लेपिडोप्टेरा गण में आता है, क्रेम्बिडी फैमिली में या कुल में आता है और एकल बक्सी है, मोनोफेगस है, धान के अलावा किसी में नहीं लगता, मतलब धर्म पे ईमान पे ऐसे नहीं भाई जो भी मिला उसी पे लग गया। जस्ट मैंने आपको बताया इस, ये अंदर तने में घुस जाता है, येलो स्टोम बोरर जो है ना तने, इसका जो कैटरपिलर है लार्वा, वो तने में घुस के बीच में से तने को खा जाता है। This is dead heart. ज्यादा प्रकोप हो गया तो दाने ही नहीं आते, पेनिकल बिना दानों की होती है। This is white head white ear. और इतना कमजोर पौधा हो चुका है, इतना गल चुका होता है कि जैसे आप खींचोगे तो ऐसे आसानी से निकल के आ जाता है। बासमती चावल में तो इसने मतलब हाहाकार मचा रखा है। अब ले लेते हैं कंट्रोल। तो कंट्रोल करने के लिए एक इंसेक्टिसाइड आता है, फोसेलोन कह दो, चाहे आप उसको फोजेलोन कह दो। फोजेलोन लेते हैं 35 ईसी और 1500 एम एल पर हेक्टेयर, मतलब फोजेलोन। और भी कोई इंसेक्टिसाइड ले सकते हो, तो केवल एक इंसेक्टिसाइड यहाँ लिखी हुई है। तो एक फोजेलोन करके इंसेक्टिसाइड है जिसको आप 35 ईसी। अब ये 35 ईसी क्या होता है? देखिए 35 का मतलब होता है इस फोजेलोन के अंदर 35% केमिकल है। ओरिजिनल जो केमिकल है या रसायन है वो सिर्फ कितना है, 35% है। ईसी क्या होता है? ईसी का मतलब होता है भाई साहब, ईसी, ईसी, इसी को इंग्लिश में कहते हैं इमल्सीफाइबल कंसंट्रेशन, पूरा नाम होता है। मतलब कार्बनिक जो कीटनाशी होते हैं, कार्बनिक कीटनाशी जो होते हैं वो जल में नहीं घुलते, जल में नहीं घुलते, उनको किसी दूसरी चीज में घोलना पड़ता है, मतलब ईथर में घोलना पड़ता है, समटाइम ना घासलेट केरोसिन में घोलना पड़ता है, कभी पेट्रोल। उसके बाद में उसको घोल के केरोसिन या पेट्रोल में घोल के और सीधा पानी मिला देते हैं। मतलब इसका गाना है, इसी का गाना है, कार्बनिक कीटनाशी जल में नहीं घुलते, कार्बनिक कीटनाशी जल में नहीं घुलते। फिर क्या करें, ईथर में घुलते, ईथर में घुलते हैं या फिर फिनोल में घुल जाते हैं, मतलब ईथर में, अल्कोहल में, इनमें घुलते हैं या पेट्रोल डीजल में घुलते हैं, तो उसी में घोल देते हैं। फिर जिसमें घुलते हैं उसी में घोल देते हैं, फिर उसको गोले में जो है ना तेल और इंसेक्टिसाइड उसको ले जाके पानी में डाल देते हैं, और एक ना इमल्सीफाइबर मिला, इमल्सीफायर मिला देते हैं, एक उसको जो है ना इमल्सन बनाने वाला मिला देते हैं एक पदार्थ, उसको बोलते हैं ईसी। तो फोसेलोन या फोजेलोन 35 ईसी का 1500 एमएल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से छिड़काव कर देते हैं। आइए मिलिए हमारे इंसेक्ट नंबर दो से। Insect number second is on the screen. बोले तो गंधी बग, गंधी बग आ गया बेटा। गंधी बग का नाम होता है लेप्टोकोर्सिया एक्यूटा, लेप्टोकोर्सिया एक्यूटा। गंदी बग धान में लगता है, आता होगा आपको गंदी बग, जिसकी वजह से बदबू मारने लग जाती है पूरी की पूरी फसल, गंध आने लग जाती है बेटा। इसका नाम होता है लेप्टोकोर्सिया एक्यूटा। इसका ऑर्डर होता है हेमिप्टेरा और फैमिली होती है एलिडीडी, एलिडीडी, एलिडीडी।
इसके दोनों ही अवस्थाएं ना रस चूसती है। गंदी बग का एक ही काम है, राम राम जपना पराया रूस, पराया रस अपना। राम राम जपना पराया रस अपना, ऐसा है तेरा गंदी बग। और इसका निम्फ, निम्फ कहते हैं शिशु को, टाबर को, बच्चे को, ये आपके बीच में आ गया घूम के। तो शिशु और निम्फ मतलब है निम्फ और प्रौढ़ दोनों नुकसान करते हैं बेटा। निम्फ को अंडे, अंडे से लार्वा, लार्वा से कभी कभी निम्फ बनता है, कई बार लार्वा से सीधा ही शिशु उसे अंडे से सीधा ही निम्फ निकलता है। तो ये निम्फ क्या होता है? शिशु। इसका एक ये भी क्वेश्चन है कि इसकी कौन सी अवस्था नुकसान करती है, तो निम्फ भी नुकसान करता है, बच्चा भी नुकसान करता है और प्रौढ़ भी, एडल्ट भी नुकसान करता है। दोनों के दोनों ही अवस्थाएं रस चूसने का धंधा ले रखा है इन्होंने। ये धान, इसकी धान की चावल की जो दूधिया अवस्था होती है, दानों में जब दूध बन रहा होता है उस समय ये रस चूस के दानों को कर देंगे खोखला। दानों में जो दूध बनना चाहिए वो दूध इनके पेट में चला जाता है और दाने हो जाएंगे बिना दूध के, बोले तो खोखले। और बालियां बिना दानों की हो जाएगी इसके अंदर भी, यहां पर भी दाने बालियों में रहेंगे नहीं। तो गंदी बग, गंदी बग रू रस चूसता। कौन सी अवस्था चूसती? निम्फ भी चूसती, प्रौढ़ भी चूसता। बोले तो अडल्ट भी सकिंग इंसेक्ट है और निम्फ या शिशु भी सकिंग इंसेक्ट है। नुकसान क्या होगा? जब दानों का दूध ही चूस लिया तो दाने कुछ रहेंगे ही नहीं, तो दाने हो जाएंगे खाली खाली, खोखले खोखले, या कई बार दाने ही नहीं रहेंगे तो बालियां हो जाएगी दाने रहित। Is it clear? अब इसका नाम गंदी बग क्यों पड़ा? क्योंकि इससे प्रभावित जो खेत है ना वो बहुत बुरी बदबू मारता है, गंध आती है उससे। बस गंधी, गंध मारने की वजह से इसका नाम पड़ गया गंदी बग। तो प्रभावित फसल जो है उसमें से बदबू आती है भाई। एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे आ गया, एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे आ गया कि भैया ऐसा कीट जिसकी वजह से खेत में गंध आती है, तो अगर गंदी बग नहीं आया और वहां पे आ गया लेप्टोकोर्सिया एक्यूटा, तो फिर आपको भैया मतलब लेप्टो, हाँ गंद, एक तो मिल्किंग स्टेज में करता है, ये भी क्वेश्चन है इसका। लेप्टोकोर्सिया एक्यूटा इसका नाम है और फैमिली वगैरह ये होगी। कंट्रोल, तो इंसेक्टिसाइड जो रस चूसने वालों के लिए अलग इंसेक्टिसाइड आती है, मोनोक्रोटोपास, ये है ना, मेलाथियान, ये सारे। तो मेलाथियान ले लेते हैं, मेलाथियान 50 ईसी ले लेते हैं, 500 ml प्रति हेक्टेयर इसका छिड़काव कर देते हैं, गंदी बग का नियंत्रण हो जाता है। इतना सा ही गंदी बग है जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, लेप्टोकोर्सिया एक्यूटा, लेप्टोकोर्सिया एक्यूटा हेमिप्टेरा कुल का है, एलईडी फैमिली का है, सब रस चूसने में लगे पड़े हैं। टाबर ने देखो तो रस चूसबा के लाग रहे हो, बड़ा ने देखो तो भी रस चूसने में लगे हुए, और जिसका रस चूसते उस खेत में आती है बहुत बुरी सड़ांद।
रस चूसने से दानों में कुछ रहता नहीं, खोखले हो जाते हैं या कई बार दाने ही नहीं रहते। मिल्किंग स्टेज पे करते हैं अटैक और कंट्रोल करते हैं मेलाथियान पच्चीस पचास ईसी, पचास परसेंट केमिकल हो गया। ईसी का मैं आपको बता चुका हूं, पानी में नहीं घुलने वालों को पेट्रोल में घुलने वालों को पेट्रोल में घोलते हैं, पेट्रोल में घोल के पानी में डाल देते हैं और उसके अंदर एक इमल्सीफाइबर मिला देते हैं, that is EC, emulsifiable concentration. तो ये आपका गंदी बग्गी पूरा हो गया रे बापू। अब आपके बीच में जो आपको इंसेक्ट दिख रहा है इसका नाम है राइस हिस्पा। राइस है हिस्पा, हाँ बग्गी ऑर्डर कहते हैं उसको। उसको कौन सी बदबू बोलते हैं? बग्गी ऑर्डर, मतलब बद, हाँ बग्गी ऑर्डर, बग्गी मतलब बग की सी बदबू आती है भाई, गंदी बग है ना, तो बग की बदबू क्या बोलोगे? बग, बग की तो बग्गी, और ऑर्डर क्या हो गई? गंध, बदबू। ऑर्डर क्या हो गई? बदबू। तो बग्गी ऑर्डर आती है इसे, मतलब बग्गी अडर यूं बोलते हैं, राइट है। Now we are on the next, let's move on the next, that is rice hispa, rice hispa, rice hispa, rice hispa. Rice hispa का नाम होता है Dicliodispa armigera, Dicliodispa armigera, rice hispa, rice hispa, Dicliodispa armigera. हो गया भाई। तो डिक्लोडिस्पा आर्मीजेरा, राइस हिस्पा का नाम क्या होता है? डिक्लोडिस्पा आर्मीजेरा। बेटा उनको बोलो थोड़ा आवाज कम कर लो स्पीकर की, सर डिस्टर्बेंस हो रहा है। इसका गण होता है कोलियोप्टेरा और फैमिली होती है क्राइसोमेलिडी। क्राइसोमेलिडी आसाम में बहुत लगता है। आसाम में धान का, असम कह दो आसाम कह दो, वहां पर धान का मुख्य कीट है। हमारे यहां तो धान का मुख्य कीट क्या है? यूपी में, बिहार में, हरियाणा में, पंजाब में, यहां पर तो है येलो स्टेम बोरर। लेकिन असम का सबसे खतरनाक कीट है ये जो आपको दिख रहा है ना, भोला भोला सा, एक्चुअली भोला नहीं, इसका नाम राइस हिस्पा है, धान का हिस्पा है, और ये डिक्लोडिस्पा आर्मीजेरा है, ठीक है। इसका गण हो गया, ऑर्डर हो गया कोलियोप्टेरा, फैमिली हो गई क्राइसोमेलिडी। असम का मेजर इंसेक्ट है बेटा राइस हिस्पा। ये करता क्या है? ये पत्तियों के उत्तकों में ना सुरंग बढ़ा देता है, ये माइन फॉर्मेशन कर देता है या माइनिंग इंसेक्ट है बेटा। ये पत्तियों में क्या करेगा? पत्तियों के अंदर की तरफ सुरंग बढ़ा देगा और उससे ना अनियमित सफेद धब्बे आ जाएंगे ऐसे। देखो आप जगह जगह धब्बे आ रहे हैं, तो सुरंग बनावे पतिया में राइस हिस्पा, सुरंग बनावे, सुरंग बनावे पत्तियों में, कौन? Rice hispa, rice hispa, rice hispa. इससे हो जाएंगे अनियमित धब्बे, नियमित धब्बे। अब ये तो हो गया, हाँ भाई पत्तियों के अंदर क्या करेगा? सुरंगें बना के सफेद धब्बे कर देगा, एक बात। ऐसे जो वयस्क है ना, इसका अडल्ट, अडल्ट, अडल्ट क्या करेगा? पत्तियों को खुरचता है, वो पत्तियों को खुरचता है ऐसे। देखो है ना, पत्तियों को ऐसे खुरच देता है अंदर से, ये देखो खुर्ची खुर्ची, वो पत्तियां लागे खुर्ची खुर्ची, स्क्रेपिंग कर देगा भाई। और जो ग्रब होता है, ग्रब, अभी मैंने बताया ग्रब क्या करता है, लार्वा। ग्रब क्या होता है, लार्वा, कैटरपिलर, ग्रब, ये लार्वा को बोलते हैं। जैसे अंडा फूटता है अंदर से एक कीड़ा सा निकलता है, उस कीड़े को लार्वा कह दो, ग्रब कह दो, अलग अलग में अलग अलग बोलते हैं वैसे। तो ये तो क्या कर रहा है, ये वयस्क तो एडल्ट तो क्या कर रहा है, पत्तियों की स्क्रेपिंग कर रहा है, खुरच रहा है उनको। और ये लार्वा क्या कर रहा है, लार्वा सुरंग बनाने में लगा हुआ है। अभी बताया मैंने सुरंग बना रहा है, तो लार्वा बना रहा है सुरंग, जिससे पत्तियों पे फफोले या धब्बे दिखाई दे रहे हैं। और वयस्क लगा हुआ है पत्तियों को खुरचने में, मतलब लार्वा भी नुकसान कर रहा है, ग्रब भी नुकसान कर रहा है, वयस्क भी नुकसान कर रहा है। अगर ज्यादा प्रकोप हो गया तो देखो ग्रब, ग्रब किसे कहते हैं, लार्वे को। What is grub? Larva. तो एडल्ट तो क्या कर रहा है, वयस्क पत्तियों को खुरच रहा है भाई, स्क्रेपिंग कर रहा है। जो बड़ा हो गया वो तो लगा हुआ है पत्तियों को खुरचने के अंदर, और जो छोटा है ना लार्वा नान्यो, वो कर रहा है पत्तियों में माइन, मतलब माइन फॉर्मेशन या माइनिंग कर रहा है, माइनिंग हो गया, इससे पत्तियों पर फफोले बन जाएंगे, यूं कह दो, चाहे पत्तियों पर सफेद धब्बे बन जाएंगे। अगर ज्यादा प्रकोप हो गया तो खेत तो लागे जला जला, ओ खेत तो लागे जला जला। तो ज्यादा प्रकोप से राइस हिस्पा का अगर भयंकर वाला अटैक हो गया तो पूरा खेत आपको ऐसे लगेगा जैसे खेत जल गया हो। देखो आपको ऐसे लगता है जल गया हो पौधा, पूरा का पूरा पौधा ही बिल्कुल खत्म ही हो गया हो, ऐसे लगता है बेटा। तो क्या मैं बता पाया, समझा पाया राइस हिस्पा को? कितने बच्चों को राइस हिस्पा आया? राइस हिस्पा का नाम मैंने बताया डिक्लोडिस्पा आर्मिजेरा, कोलेप्टोर, कोलेप्टेरा गण में आता है, क्राइसोमेलिडी फैमिली में आता है, असम का सबसे मेजर इंसेक्ट है। पत्तियों में सुरंग बनाना इसका मुख्य धंधा है, जिससे अनियमित धब्बे कर देता है। और जो अडल्ट होता है, अडल्ट क्या करता है, वो स्क्रेपिंग करता है, पत्तियों को खुरचता है ऐसे, राइट है। ग्रब का तो एक ही काम है, लार्वा ओ, सुरंग बनाओ, पत्तियों पे धब्बे बनाओ या पत्तियों पे फफोले कर दो शीर्ष पा, टिप पार्ट पे। और ज्यादा प्रकोप हो गया तो ओ खेत तो लागे जला जला, ओ खेत तो कंट्रोल, क्लोरोपाइरीफॉस बीस सीसी साढ़े बारह सौ एम एल पर हेक्टेयर का छिड़काव, साढ़े बारह सौ एम एल पर हेक्टेयर का छिड़काव। Now let's move on the another insect, that is brown, brown plant, plant, plant hopper, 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 brown plant hopper, धान का भूरा फुदका, धान का फूरा बुरा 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 फुदका, जिसका नाम होता है नीला परवाटा, नीला परवाटा ल्यूगेंस, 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 नीला परवाटा ल्यूगेंस। आपके बीच में है नीला परवाटा ल्यूगेंस, हो रहा है नीला परवाटा ल्यूगेंस विद स्पेलिंग आपके बीच में, ठीक है भाई। नेक्स्ट वन, इसका गण होता है हेमिप्टेरा।
हेमीप्टेरा। और कुल फैमिली होती है Delphacidae, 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 brown plant hopper. ये ब्राउन प्लांट हॉपर, नीला परवाटा ल्यूगेंस, नीला परवाटा ल्यूगेंस। गण हो गया हेमिप्टेरा, फैमिली होगी डेल्फासिडे। ये ना वायरस और फैलाता है, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है कि धान में जो वायरस, कौन कौन से वायरस को फैला देता है ये? देखो देखिए वायरस जनित एक तो ग्रासी स्टंट, ग्रासी स्टंट का जो वायरस है उसको यही ब्राउन हॉपर फैलाता है। रेग्ड स्टंट एक वायरस होता है उसको भी यही फैलाता है। विल्टेड स्टंट, इन तीनों स्टंटों का जो वायरस है उसको ब्राउन प्लांट हॉपर ही फैलाता है। ये छोटा मोटा दिखने वाला नहीं है, इसने धंधा पाल रखा है, वायरस फैलाऊंगा तबाही मचाऊंगा। बुरा फुदका बोला वायरस फैलाऊंगा तबाही मचाऊंगा, ग्रास स्टंट फैलाऊंगा, रेग्ड स्टंट फैलाऊंगा, विल्टेड स्टंट फैलाऊंगा, तबाही मचाऊंगा, तबाही मचाऊंगा। मोस्ट क्वेश्चन, मोस्ट क्वेश्चन बेटा, स्टंट जितने भी है ना, ग्रासी हो चाहे रेग्ड हो चाहे विल्टेड हो, इन सभी स्टंटों को फैलाने का इसके पास लाइसेंस है। ये बिल्कुल ऑथेंटिक इंसेक्ट है जिसको वायरस फैलाने का लाइसेंस है। जितने भी स्टंट वायरस है उनको ये फैला देता है, चाहे वो आपका ग्रासी स्टंट हो, चाहे रेग्ड स्टंट हो, चाहे विल्टेड स्टंट हो। वायरस कभी अपने आप नहीं चलते, वायरस कभी अपने आप नहीं चलते, उनको फैलाने के लिए कोई ना कोई इंसेक्ट जिम्मेदार होता है। वायरस का कंट्रोल किया भी नहीं जाता है, उस फैलाने वाले इंसेक्ट को ही मारा जाता है, मतलब उस कमीन को ही, कमीने को ही मारा जाता है जो इसको फैलाता है। वायरस का कंट्रोल नहीं होता, इजी गोइंग कोई वायरस को मारने वाली दवाइयां नहीं मिलती है, इसलिए फैलाने वाले इंसेक्टों को ही मारा जाता है। यही इनके साथ होना भी ऐसे ही चाहिए। कितना कमीना है, जो आपको जितना बोला दिख रहा है उतना बोला है नहीं, सारे स्टंटों के वायरसों को लेके घूम रहा है। ग्रासी स्टंट यही फैला रहा है, रेग्ड स्टंट यही फैला रहा है, विल्डेड, विल्टेड स्टंट यही तो फैला रहा है, यही तो फैला रहा है, यही तो फैला रहा है। चलिए, एक तो वायरस फैला रहा है, याद हो रहा है कोई? ब्राउन हॉपर क्या क्या काम कर रहा है भाई? वायरसों को फैला रहा है एक। इसके अलावा इसका जो अडल्ट है और जो छोटा बच्चा है, ये दोनों ही रस चूसने वाले हैं। तो रस फिर से चूस रहा है, ये देखो रस चूसने में लगे पड़े हैं। ये कैसे लगे पड़े हैं? तो इस, इसके भी दोनों अवस्थाएं रस चूसती है, दोनों अवस्थाएं रस चूसती है। कौन कौन सी? निम्फ या शिशु भी, अडल्ट भी, दोनों कोशिकाओं का रस चूसते हैं। और जो प्रभावित खेत है जहां पर इनका अटैक होता है वहां पर चकतों में पीला होके खिचकतों मतलब जैसे इतनी दूर का खेत पीला हो गया, बाकी देखो हरा आ रहा है, अरे कोशिका रस को चूसते हैं भाई ये दोनों, टाबरियो भी रस चूसवा के लाग रहा है और बड्डा वाला भी रस चूसवा के लाग रहा है। अब रस चूसेंगे तो क्या हो जाएगा, खेत पूला, पीला नहीं होगा क्या भाई? पीला हो जाएगा ना, हो जाएगा। गंदी बग भी ऐसी तो कर रहा था, गंदी बग ऐसे नहीं कर रहा था, गंदी बग में भी रस चूसने का ही धंधा था। रस चूसो, बोला छोड़ चलाओ लाग जाओ, रस चूसो, काका तू भी लाग जा, रस चूस जा सारा। तो वो भी गंदी बग वाले भी लगे पड़े थे, और ये वाला ये भी लगा पड़ा है, मतलब गंदी बग भी रस चूस रहा है और ब्राउन होपर वायरस भी फैला रहा है और रस चूसने का काम भी कर रहा है। समझ में आ रहा है? तो गंदी बग भी रस चूसक है, ब्राउन होपर भी रस चूसक है। तीन बार बोल लेना, गंदी बग भी रस चूसक है, सकिंग इंसेक्ट है, और ब्राउन होपर भी रस चूसक है। तो सारे लगे पड़े हैं, बच्चे भी लगे पड़े हैं, बड़े भी लगे पड़े हैं रस चूसने के लिए। और जहां जो प्रभावित खेत है वहां पर चकतों में खेत पूरा का पूरा पीला, चकते समझ रहे हो ना? नहीं समझ रहे? हाँ चकते समझते हो बेटा, जैसे कहीं से हरा हरा, अभी तो पूरा खेत हरा है, जगह जगह पीले पीले जो है ना कुछ पौधों में आ गए, चकते बन गए, दिख रहा है ना, दिख रहा है ना ये, इसको बोलते हैं होपर बर्न। ये चकते पता क्या कहलाते हैं? होपर बर्न, क्योंकि इसका नाम क्या है? ब्राउन होपर, और इसकी वजह से क्या हो गया? बर्निंग हो गई प्लांट्स की, इसलिए इसको होपर बर्न भी कहते हैं। होपर, होपर बर्न किसका लक्षण है याद कर लेना, very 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 most question है, ब्राउन होपर का। ये क्या कहलाता है? होपर बर्न। देखो आप पढ़ो ना, पीले चकते हो जाएंगे, सूख जाएगा पौधा, और चकते जो बने ना जगह जगह धब्बे कुछ पौधों के अंदर ही बने हुए, इसको बोलते हैं होपर बर्न। तो होपर बर्न, होपर बर्न करता brown plant hopper, hopper burn. तो भैया रस चूस के, हाँ होपर बर्न, रस चूसने में लगे पड़े हैं सारे के सारे, रस चूसने में लगे पड़े हैं, वायरसों को फैलाने में लगे पड़े हैं, जगह जगह से पौधों को पीला करने में लगे पड़े हैं। ये जगह जगह जो चकते बने उसको बोलोगे क्या? Hopper burn. क्या बोलेंगे उसको? Hopper burn. बैठ रहा है भाई। अब लेते इसका कंट्रोल। बोला क्या करे, कंट्रोल नहीं होता, कर लेते ना एसीपेट। एसीपेट लेते पिचहत्तर एसपी। एसपी कौन? Soluble powder. एसीपेट पिचहत्तर एसपी कौन हो गया? पिचहत्तर परसेंट तो केमिकल हो गया, और एसपी कौन? Soluble powder. मात्रा कितनी लेते हैं? मात्रा लेते हैं बेटा इनकी छह सौ छियासठ से लेके एक हजार एम एल तक कितनी भी ले सकते हैं, छह सौ छियासठ से कम नहीं लेते, एक हजार से ज्यादा नहीं लेते हैं एसीफेट पिचहत्तर एसपी। ये ग्राम है बेटा, ग्राम पर हेक्टेयर। तो छह सौ छियासठ से एक हजार ग्राम पर हेक्टेयर के हिसाब से छिड़क देते हैं एसीफेट, राइट है।
क्लियर? तो इसका वेरी मोस्ट क्वेश्चन है ये वाला, एक तो वायरस फैलाने वाला, एक तो वायरस फैलाने वाले को अंडरलाइन कर लेना बेटा बुक के अंदर ही, वायरस फैलाने वाला, एक हॉपर बर्न, ये दो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा, राइट। लीजिए पेश है अगला इंसेक्ट, धान का केज वर्म, धान का केज वर्म, केज बोले तो पिंजरा, वर्म बोले तो कीड़ा, ऐसा कीड़ा जो धान में पिंजरा बना दे, मतलब जालीदार बना दे प्लांट्स को, उसको कहते हैं राइस केज वर्म। आइए, और इसका बॉटनिकल जूलॉजिकल नेम होता है पेरापोनिक्स स्टेगनेलिस, पेरापोनिक्स स्टेगनेलिस। ये नील लगा के घूमता है, नील कपड़ों में देखो कितना शानदार व्हाइट कलर देखो आप, जितना सफेद ये जितना दूध का धुलावा दिखता है ना, एक्चुअली इतना दूध का धुलावा ये नहीं है, ये पेरापोनिक्स स्टेगनेलिस है, पेरापोनिक्स स्टेगनेलिस है बेटा। लेपिडोप्टेरा गण में आता है, फैमिली इसकी क्रेम्बिडी है, फैमिली इसके क्रेम्बिडी है। हाँ केज, केज, केज बोल, हाँ, केज ही आएगा, केज आता है, केज ही, केज ही, ये है केज ही आएगा, सही स्पेलिंग केज ही बोलेंगे, पिंच केज, ठीक है, केजेस बढ़ा देगा इसके अंदर। चलिए, कैटरपिलर क्या नुकसान करता है, पहले तो ये क्लियर हो गया, पेरापोनिस स्टेगनेलिस, लेपिडोप्टेरा और क्रेम्बिडी फैमिली। इसका जो लार्वा होता है ना कैटरपिलर, वो हरे हरे उत्तकों को खाता है। इसका लार्वा क्या करता है, लार्वा मतलब कीड़ा, जैसे अंडे फूटते हैं उसमें से लार्वा निकलता है कैटरपिलर। कैटरपिलर पत्ती के हरे उत्तकों को खाता है, इससे पत्तियां बन जाती है सफेद, कागज की तरह पतली, पत्तियों के शीर्ष भाग भी काट देता है, है ना भाई। शीर्ष भाग को काटने से टीलर्स के चारों ओर, जो किनारे उसके चारों ओर क्या बन जाते हैं, नलिकाकार केजेस, केजेस। दोबारा देखना, कैटरपिलर क्या करता है, कैटरपिलर क्या कर रहा है भाई, पत्तियों के हरे उत्तकों को खाता है, जिससे पत्तियां हो जाती है white in colour, white in colour, कागज की तरह लगने लग जाती है, और पत्ती के शीर्ष भाग काटता है, जिससे टिलर्स के चारों ओर बन जाएंगे नलिकाकार केजेस, केजेस। कैटरपिलर क्या करता है, पत्ती के हरे उत्तकों के भक्षण से पत्तियां हो गई कमजोर, पतली, सफेद, कागज की तरह। पत्ती का जो टिप पार्ट है उसको भी खा लेता है, जिससे टिलर्स के चारों ओर बन जाएंगे नलिकाकार केजेस, केजेस, क्योंकि यह है आपका केज वर्म, तो केजेस तो बनाएगा ही। Paraponyx stagnalis, Paraponyx stagnalis. Control, control करते हैं क्विनालफॉस 25 EC 80 M L per hectare, right.
क्विनोलफॉस 25 सीसी 80 एमएल पर हेक्टेयर इसका कंट्रोल करने के लिए केमिकल या क्विनोलफॉस लेते हैं। आइए मिलाते हैं आपको अगले वाले इंसेक्ट से जिसका नाम है धान का मिलीबग, राइस मिलीबग, धान का मिलीबग, राइस मिलीबग, धान का मिलीबग, राइस मिली, बोले तो ब्रेवेनिया रेही, ब्रेवेनिया रेही, धान का मिलीबग, ब्रेवेनिया रेही। ईसी क्या होता है भाई जी? दो बार तो बता दिया मैंने। ईसी का मतलब होता है इमल्सीफाइबल कंसंट्रेशन। कार्बनिक कीटनाशी पानी में नहीं घुलते, कार्बनिक कीटनाशी जल में नहीं घुलते, ईथर में घुलते, पेट्रोल में घुलते, तो गोल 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 जिसमें घुलता है उसमें गोल। उस ईथर को या तेल को जिसमें कीटनाशी घुल गई है उसको ले जाके पानी में डाल देते हैं और पानी में डाल के उसके अंदर एक इमल्सीफायर मिला देते हैं। बस इस घोल को बोलते हैं इमल्सीफाइबल कंसंट्रेशन और हिंदी में कहते हैं ईसी। तीन बार बता दिए बेटा, आप लेट आए। ये है वो इंसेक्ट जिसकी आपको तलाश है, ब्रेविनिया रेही, ब्रेविनिया रेही, ब्रेविनिया रेही, ब्रेविनिया रेही। गण है इसका ऑर्डर हेमिप्टेरा, फैमिली है स्यूडोकोसिडी, कॉक्सिडी, स्यूडोकॉक्सिडी, स्यूडोकॉक्सिडी, स्यूडोकॉक्सिडी। धान का मिलीबग, राइस मिलीबग, ब्रेविनिया रेही, ब्रेविनिया रेही। गण हेमिप्टेरा, ऑर्डर हेमिप्टेरा, फैमिली स्यूडोकॉक्सिडी, स्यूडोकॉक्सिडी, स्यूडोकॉक्सिडी। अब मैं आपको दिखाता हूं करता क्या है। एक तो इसके भी बच्चे, इसके भी बच्चे भी मतलब शिशु या निम्फ भी, और मादा वयस्क फीमेल जो एडल्ट है, ये दोनों पत्तियों की सतह पर करती है आक्रमण। पत्ती की सरफेस पे क्या करेगी? अटैक करेगी, तने से रस चूसना शुरू। दोबारा सुनना, राइस, ये राइस मिलीबग है। राइस मिलीबग तो वैसे भी आपको पता है क्या करते हैं, क्या करते हैं, रस चूसने का तो काम होता है। तो इसका भी शिशु, शिशु और जो वयस्क होते हैं वो दोनों करते हैं अटैक पत्ती की सतह पर, और तने से रस चूस जाते हैं, पत्तियां रह जाएगी छोटी छोटी बापू, पीली पीली, और कल्ले छोटे पौधे बोने बोने। शिशु भी वयस्क मादा भी दोनों ही रस चूसती। रस चूस, मिलीबग शब्द आ गया ना, जिंदगी में याद रखना, चाहे आम में लगे चाहे केले में, अमरूद में, किसी में भी लगे, मिलीबग बोले तो चूस ले, टन टन चूस ले। तो मुझे धान के तीन ऐसे इंसेक्ट का नाम बताओ जो रस चूसने का ही काम करते हैं। फटाफट फटाफट। वन इज योर बोलो बोलो। One is your gandhi bug, second is your brown hopper, third is your, third is mealybug. ठीक है, तो क्या किया इसने? शिशु ने भी रस चूसा, मादा वयस्क ने भी रस चूसा, और वो पत्तियां छोटी रह गई, पीली हो गई, असामान्य कल्ले टिलर्स जो है ना एबनॉर्मल हो गए, और पौधे रह गए बोने। राइट है भाई, ठीक है। ये डीप नहीं है, इसको डीप नहीं कहते हैं। एग्जाम में आएगा ना तो पता लगेगा, इसलिए डोंट कमेंट लाइक दिस। आपको पढ़ना है तो पढ़ ले बेटा, ठीक है, पढ़ना है तो पढ़ ले, जाना है तो कोई दिक्कत नहीं है। ये डीप नहीं है, वो जिस दिन आएगा ना उस दिन यहां आई हूं करंट लगेगा, जिस दिन एग्जाम में आएगा, जिस दिन बर्न होपर आएगा, जिस दिन ना उस दिन करंट लगेगा बेटा, ठीक है। खेत में पादप वृद्धि बेटा इसकी रुक जाया करती है। जो ऊपर ऊपर की सतही पड़ने वाले ना, सतही, वो प्लीज गो फ्रॉम हियर, उनकी जरूरत नहीं बेटा। यहां तो वही योद्धा रुके जिनको हर क्वेश्चन के लिए तैयारी कर रखी है, क्योंकि जो लड़ने वाला आता है ना, लड़ने वाला जो सामने खड़ा है, वो ये नहीं सोचता कि आप लठ लेके जाओगे, वो ये सोचता है कि आप बारूद लेके आओगे, राइट है। और बारूद की तैयारी करते हैं, भले ही चाहे आगे वाला लठ लेके मिले बाद में, समझ गए ना। इसको कहते हैं कंपटीशन की तैयारी। इसलिए प्लीज हाँ आराम करें, रेस्ट करें, कोई दिक्कत नहीं बेटा, ठीक है भाई। बुलाया क्या किसी ने इनको? किसी ने बुलाया था क्या आप में से? नहीं बुलाया, तो फिर क्यों परेशान हो रहा है बेटा, क्यों नेगेटिविटी फैला रहा है यहाँ? जिन बच्चों को पढ़ना है ना, कुछ डीप नहीं है ये, जिस दिन आएगा उस दिन पता लगेगा। खेत में क्या होगा, पादप वृद्धि रुक जाएगी तो चकते बन जाएंगे जगह जगह, जिसे चाक दोहरा या सुराई बीमारी कहते हैं। अब ये आ गया तो, ये आ गया तो ये कोई बिना मां बाप का बच्चा लग रहा है बेटा, माता पिता नहीं है क्या रे, संस्कार नहीं दिए किसी ने। चल भाई बाय दोस्त, बाय। संस्कार जरूरी है, कंट्रोल जरूरी है। रिजल्ट के दिन एक बार दोबारा देखना। ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, इसको कहते हैं चाक, चाक दोहरा या सुराई बीमारी कहते हैं, चाक दोहरा या सुराई बीमारी कहते हैं, चाक दोहरा या सुराई बीमारी कहते हैं किसको? जो धान की मिलीबग की वजह से क्या हो जाता है बेटा, तने का रस चूसने से पौधे पीले पड़ जाते हैं, खेत में पादप वृद्धि के चकते भाई जगह जगह बोना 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 पौधा मिलता है, इसको बोलते हैं चाक दोहरा सुराई। ये आ गई तो और चाक दोहरा सुराई। जो पेपर लेने वाले हैं ना, बारहवीं किताब लेके नहीं आएंगे, ये देख ले, बारहवीं किताब लेके नहीं आएंगे जो पेपर बनाने वाले हैं, ठीक है दोस्त, बाय। आइए कंट्रोल करते हैं, पहले दिखा दो तू कैसा होता है, कैसे दिखती है दोरार सुराई। तो जगह जगह देखो पौधे बोने रह जाते बीच बीच में से, जगह जगह पौधे बोने रह जाते, इसको बोलते हैं चाक दोरा या सुराई, राइट है। चलिए भाई नेक्स्ट वन, कंट्रोल। कंट्रोल लेडी बर्ड बीटल यूज करते हैं। कितने बच्चे लेडी बर्ड बीटल जानते हैं? सब जानते हैं, लेकिन बस उसका ये नहीं पता यही लेडी बर्ड बीटल है। रिजके में गए हो? नहीं गए होंगे, नहीं रिजके में गए होंगे तो एक लाल लाल कीड़ा मिला होगा, काले काले धब्बे लेके घूम रहा होता है। सरसों में कभी गए होंगे, एक है ना लाल लाल कीड़ा होता है जो काले काले धब्बे लेके घूम रहा होता है, that will be lady bird beetle. तो दो लेडी बर्ड बीटल आती है, लेडी बीटल्स कहते हो लेडी बर्ड बीटल। एक तो कोक्सिनेला रिपांडा, ये मिलीबग को खाती है बेटा, ये आपके माहू को भी खाते हैं, माहू आओ ना अड़ एफिड, उसको खाने वाला कीड़ा भी होता है lady bird beetle, lady bird beetle, lady bird beetle. और दूसरा एक कीड़ा हो रहा था मीनोकाइलस सेक्समेक्यूलेटस, ये भी यही है, ये भी यही है, यही मतलब लेडी बर्ड बीटल ही है। चलो दिखा देते हैं आपको, पहले तो मैं कंट्रोल एक और बता दूं, एक तो ये वाला, चलो लेडी बर्ड बीटल ही आ गया, ये है ना, ये ये लेडी बर्ड बीटल है, ये वाला कॉक्सिनेला रिपांडा, और ये लेडी बर्ड बीटल है ये वाला मीनोकाइलस सेक्समेक्यूलेटस। बच्चों ने डाल भी दिए भाई। तो एक तो ये ले लेते हैं, ये तो कौन है? कॉक्सिनेला रिपांडा। कॉक्सिनेला लालड़ी नहीं रे बाबा, लालड़ी अलग होती है बेटा, लालड़ी तो वो होती है रेड, रेड स्पाइडर माइट, उसको बोलते हैं लालड़ी। ये नहीं बेटा लालड़ी, लालड़ी तो रोग करने वाला है, ये तो आपके कीड़ों को उल्टा खा रहा है, ये तो आपका फ्रेंड है, ये तो आपका दोस्त है बेटा, ये तो आपको फायदा कर रहा है। लालड़ी तो नुकसान करती है, लालड़ी तो माइट होती है, ये तो आपका फायदा कर रहे हैं भाई। नहीं, इनमें बदबू का आती है, आती है बदबू, तो बहुत प्यारे इंसेक्ट है, ये तो आपके लिए आपके, आपके दोस्त है, किसान के मित्र है, इनको बोलते हैं लेडी बर्ड बीटल। कॉक्सिनेला खूब होते हैं, इनके भी अलग अलग नाम होते हैं, जैसे ये लिखते तो एक जैसे दोनों, लेकिन ये कॉक्सिनेला रिपांडा है, ये आपका मिनोकाइलस सेक्समेक्यूलेटस है, राइट। इसके अलावा आप ये भी ले सकते हैं ब्यूप्रोफेजिन 25 एस सी, ब्यूप्रोफेजिन 25 एस से 200 एम एल 200 लीटर में, प्रति 200 लीटर पानी में घोल के एक एकड़ में छिड़काव कर सकते हैं। हाँ, लूसर्न में लगते हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंसेक्ट है, ये आपके फ्रेंड है, किसान के मित्र है, ये हानिकारक कीटों खाते हैं, इनको लेडी बर्ड बीटल कहते हैं। We are on the seven, धान का गाल मेज, गाल मेज, धान का गाल मेज, इसका नाम होता है ओरसियोल, क्या नाम होता है? ओरसियोलिया ओराइजे, ओरसियोलिया ओराइजे, ओरसियोलिया ओराइजे। इसका गण होता है डिप्टेरा, फैमिली होती है सेसिडोमाइलिडी, गण होता है डिप्टेरा, फैमिली होती है सेसिडोमाइलिडी, राइट भाई। इनके जो मेगट होते हैं, यहां मेगट फिर से लार्वा को कहते हैं बेटा, मेगट किसको कहते हैं? लार्वा को। जो मेगट होते हैं वो भैया नुकसान करते हैं, किसका? मेगट द्वारा जो वृद्धिरत परो है, पर्रो है, जो तने का या ऊपर वाला जो भाग है जो ग्रोथ कर रहा है, उसके आधार का ये भक्षण कर जाते हैं, उसको नीचे से खा जाते हैं, तो प्याज की जैसी पत्तियां हो जाती है फिर, या सिल्वर सूट हो जाता है, पत्तियां होती है ना प्याज की बीच में से खोखली टाइप की, ऐसे बन जाती है, राइट है बेटा। सही नहीं दिख रहा तो उसके अंदर वो बढ़ा लो, रेजोल्यूशन बढ़ा लो बेटा, थोड़ा एकदम क्लीन दिख रहा है, शानदार दिख रहा है, रेजोल्यूशन बढ़ाना पड़ेगा। तो जो मेगट या लार्वा होता है वो ऊपर वाला जो धान का ऊपर वाला भाग है, यानी कि ग्रोइंग जो सूट है, ऊपर वाला जो भाग है उसके आधार को मतलब जमीन के पास से काटता है, भक्षण करता है, खाता है, जिससे ये प्याज की पत्तियों या सिल्वर सूट के समान नलीदार गांठें बन जाती है इसके अंदर। प्याज की तरह नलीदार हो जाएगा तना पूरा का पूरा ही। किसकी वजह से? गाल मिज की जगह से, वजह से, इंसेक्ट की वजह से, राइट है। और जो टीलर है, प्रभावित जो टीलर है, वो कभी पेनिकल नहीं बनाएंगे। जिस तने में चला गया उसके अंदर बाली आएगी ही नहीं, बाली आएगी ही नहीं, बाली आएगी ही नहीं। तो देखो देखो धान का गालमिज इंसेक्ट, गालमिज क्या नाम है? और लिया ओराइजी, डिप्टेरा, सेसिडोमाइलिडी कोल, मेगट या लार्वा, मेगट कैटरपिलर लार्वा एक ही बात है। ये क्या करते हैं? जो वृद्धि कर रहा पर्रो है उसका भक्षण कर जाते हैं, प्याज की तरह लगने लग जाती है पत्तियां, नलीदार उसका तना हो जाता है, और जिस तने पे इन्होंने आक्रमण किया उसके ऊपर पेनिकल ही नहीं आती है, उस पर पेनिकल ही नहीं आती। कंट्रोल, बोला क्या करूं, कंट्रोल नहीं होता है। होता है ना कार्बोसल्फान 25 ईसी से, कार्बोसल्फान 25 ईसी से होता है कंट्रोल। कितनी मात्रा लोगे इस 25 ईसी कार्बोसल्फान की? 800 से 1000 एमएल पर हेक्टेयर, 800 से 1000 एमएल पर हेक्टेयर, मतलब लगभग 1000 एमएल एक हेक्टेयर के लिए आपको ये लेना है कार्बोसल्फान 25 सीसी। अब आ गया धान का थ्रिप्स, पहले वाला ही वो है धान का थ्रिप्स, धान का थ्रिप्स। अगला इंसेक्ट आपके बीच है धान का थ्रिप्स, और धान का थ्रिप्स का नाम होता है, ये थ्रिप्स आ गया, थ्रिप्स। थ्रिप्स भी चूसने वाले होते हैं भाई, थ्रिप्स भी क्या होते हैं? चूसने वाले। तो स्टेनोकाइटोथ्रिप्स, नाम ही क्या है इसका? थ्रिप्स, तो स्टेनोकाइट, काइटोथ्रिप्स बाइफॉर्मिस, स्टेनोकाइटोथ्रिप्स बाइफॉर्मिस। इसकी, इसका ऑर्डर होता है थाइसेपनो, थाइसेनोप्टेरा, और फैमिली होती है थ्रीपिडी।
राइट। ये नए नए पौधे जो निकलते हैं ना उन पे अटैक करता है। नवोद्भिद पौधों पौधों के ऊपर ये रस चूसेगा तो पत्तियां हो जाएगी पीले र पीले, धारियां सिल्वर सिल्वर, चांदी जैसी धारियां हो जाएगी, पत्तियों के किनारों का रंग उड़ जाएगा। हाँ भाई दोबारा देखो, एक तो नए नए जो पौधे निकलते हैं, नए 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 पौधे निकलते हैं, नए नए पौधे निकलते हैं, हाँ मिल जाता है कार्बोसल्फान, क्यों नहीं मिलता है। नए नए जो पौधे निकलते हैं उनकी पत्तियों का रस चूस के कर देंगे पीला। ले भाई नए नए पौधों की पत्तियों कर रहे हैं पीला, पीली हो गई पत्तियां, सिल्वरी धारियां पड़ गई पत्तियों के ऊपर, और ज्यादा आक्रमण हो गया तो किनारे साइड साइड के किनारे वहां से रंग भी उड़ सकता है, अंदर की ओर पत्तियां कई बार मुड़ भी जाती है, पौधा सूख जाता है, पौधा बोना रह जाता है, और पेनिकल अवस्था पर दाने भी थोथे हो सकते हैं, दानों को भी बीच में से खा जाता है। तो रस चूसने से पत्तियां पीली हो गई, सिल्वरी धारियां पड़ गई, ऐसा होता है राइस थ्रिप्स। और किनारों का रंग उड़ गया, अंदर की ओर पत्तियां मुड़ गई, बोनी हो गई, सूख गई, और पेनिकल में दाने, मतलब दाने जो है वो थोते बोने वो रह गए। अब कंट्रोल भी आपके बीच है, फॉस्फोमिडॉन forty S L, S L बोले तो soluble liquid, right, soluble liquid 50 M L per hectare का करते हैं छिड़काव, राइट भाई। देन एक छोटा सा और रह गया, छोटा सा ही है, इन्ना सा इंसेक्ट और है, इन्ना सा, जिसका नाम है rice zigzag leaf hopper, rice zigzag leaf hopper, rice zigzag leaf hopper, इसका नाम होता है मेस्टास। ये दिख जा, देखो कैसा है, जिगजैग समझते हो, डिग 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 ऐसे करने वाला, राइट, ऐसे। इसका नाम होता है मेस्टास डोरसेलिस। पहले इसका नाम था रेसिला डोरसेलिस, अब नाम है इसका मेस्टास डोरसेलिस। वही हेमिप्टेरा में आता है, फैमिली होगी सिकाडेलिडी, ज्यादा इसमें है नहीं, मतलब माइनर इंसेक्ट है। पत्तियों का सिर सुखा देता है, पत्तियों का ऊपर ऊपर से देखो किनारे सुखा देता है, शीर्ष को सुखा देता है, पूरी पत्तियां नारंगी रंग की हो जाती है और मुड़ी मुड़ी लगती है। सारे करेक्टर दिख रहे हैं आप, पत्तियों का सिर सूख चुका है, पूरी पत्ती जो है ना बेटा वो नारंगी रंग की हो गई है और मुड़ी मुड़ी है, बस। तो पत्तियों का सिर सूख जाता है, पूरी पत्तियां नारंगी हो गई और मुड़ी मुड़ी सी लगती है। अब चलते हैं डिजीजेज, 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 बीमारियां, बीमारियां, ठीक है बेटा। सबसे पहली बीमारी है blast, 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 blast. धान में ब्लास्ट, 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 आलू में ब्लाइट। ये ब्लास्ट रोग किसका है, ये भी क्वेश्चन है। तो याद ही कैसे करते हैं, ब्लास्ट धान में ब्लाइट आलू, ब्लास्ट धान, ब्लाइट तो कहीं में लग जाता है वैसे, ब्लास्ट धान में लगता है। किससे लगता है?
ये रहा पायरिकुलेरिया ग्रीसी या पायरिकुलेरिया ओराइजी नामक कवक से, कवक से, कवक से, कवक, राइट है। पायरिकुलेरिया ग्रीसी या पायरिकुलेरिया ओराइजी नामक कवक से होता है तेरा ब्लास्ट। ये मेजर इंसेक्ट है, इसका मुख्य रोग है। पहला खोजा गया पादप रोग भी, दुनिया में पहला खोजा गया पादप रोग भी धान का ब्लास्ट ही है। क्या क्वेश्चन निकल निकल के आ रहे हैं, तगड़े तगड़े आ रहे हैं। भारत में इसको डिस्कवर किया गया था 1918, 1918 में। इसके अन्य भी नाम है, कई कई इसको ना रोटन नेक कहते हैं। तो ब्लास्ट है रोटन नेक, ब्लास्ट है राइस फीवर, ब्लास्ट है रोटन नेक या फिर राइस फीवर, धान का बुखार। देखो ये जो स्क्रीन दिख रही है ना, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे के सारे। पायरिकुलेरिया ओराइजी या पायरिकुलेरिया ग्रीसी से होता है, मुख्य रोग है इसका। पहली बार खोजा गया, ये पादप रोगों में से आता है, पहली बार खोजा गया। भारत में 18 के अंदर देख लिया गया था इसको। इसका नाम रोटन नेक भी है, सड़ी हुई गर्दन, और इसको राइस फीवर भी कहते हैं। और ये नुकसान देखो कितना कर रहा है, देखो आप, खा गया पूरे धान को, 70 से 80 परसेंट तक नुकसान करता है तेरा ब्लास्ट, ब्लास्ट, ब्लास्ट। आओ बच्चों तुम्हें दिखाऊं ब्लास्ट, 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 ये है ब्लास्ट, ये ब्लास्ट है। पायरिकुलेरिया ओराइजी, पायरिकुलेरिया ग्रेसी, ये वाला, ये हवा द्वारा फैलता है एक तो बाय एयर बोर्न है बेटा, हवा से इधर से उधर चला जाता है। पिचानवे से पचानवे परसेंट अगर नमी होगी तो हाहाकार मच जाएगा, बहुत ज्यादा प्रकोप हो जाता है, है ना बेटा। पिचानवे परसेंट अगर नमी हो गई, हाँ बहुत नुकसान करता है, ब्लास्ट खूब करता है। अगर नमी ज्यादा है ना वातावरण में 95 परसेंट तो भयंकर नुकसान करता है। टेम्परेचर अगर 20 डिग्री आ गया फिर तो हाहाकार ही मचा देगा। ठीक है बेटा। तीन पत्तियों और नेक संक्रमण, हम्म तीन पत्तियों और नेक संक्रमण, मतलब अभी नाम था ना इसका, नेट्रो, वो क्या नाम है, नेकरोट था कि नहीं, rotten neck, rotten neck, rotten neck, rotten neck और राइस फीवर। तो इसके ना, इसको हाँ यूं कह सकते हैं कि तीन पत्तियों में और नेक संक्रमण, ये ज्यादा मतलब नेक गले पे जो इसका जो ऊपर वाला पार्ट है उसके अंदर बहुत ज्यादा ये गलन कर देता है। कोलर रोट भी हो जाता है, गल जाता है पत्ता, पूरा पूरा पौधा ही, या रोटन नेक, अभी रोटन नेक, हाँ रोटन नेक, रोटन यानी सड़ा हुआ गला हुआ, तो नेक गल जाती है। अब है कंट्रोल, मत ना डाल रे नाइट्रोजन खेत रे मा, ज्यादा मत डालो नाइट्रोजन, ज्यादा मत डालो नहीं लग जाएगा ब्लास्ट। ये क्वेश्चन है कि नाइट्रोजन की अधिकता से बीमारी हो सकती है, ब्लास्ट, नाइट्रोजन ज्यादा ब्लास्ट रोग हो। और रोधी किस्म भी है जिसका नाम है कोस 47, टीएनएयू से निकली हुई, तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से, कोयम्बटूर से, को 47। कार्बेंडाजिम से कंट्रोल करते हैं, कार्बेंडाजिम 50 डब्ल्यू पी 500 ग्राम पर हेक्टेयर का कर देते हैं छिड़काव। तो ब्लास्ट दान में ब्लाइट आलू, ब्लास्ट दान में ब्लाइट आलू। Next disease brown leaf spot, याद है किसी को? ग्रेट बंगाल फेमाइन, बंगाल का भीषण अकाल, वो इसी से पढ़ा था, धान का भूरी पत्ती धब्बा रोग, हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी फंजाई से। वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है। 1943 का धान का, 1943 में धान का जो ब्राउन लीफ स्पॉट की वजह से जो अकाल, मतलब बंगाल का धान का ब्राउन लीफ स्पॉट की वजह से बंगाल का अकाल आया था। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है 1943। तो हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी से होता है, इसी की वजह से अन्य नाम भी इसके, इसको कोई सीसीएम लीफ स्पॉट कहते हैं, कोई हेलमिंथोस्पोरियोज कहते हैं, कोई इसको फंजाई ब्लाइट कहते हैं, कवक झुलसा। और ये है वो वाला इंपॉर्टेंट लाइन, 1943 में बंगाल का भीषण अकाल, तूफान आ गया था, इसी की वजह से ग्रेट बंगाल फेमाइन, बहुत ही ज्यादा मोस्ट है भाई। चलिए इसके बारे में ये है, भूरी पत्ती दबा रोग, भूरी पत्ती दबा रोग, भूरी पत्ती दबा रोग, भूरी पत्ती दबा रोग। नर्सरी में भी लगता है भूरी पत्ती धब्बा रोग, ब्राउन स्पॉट हो गए बेटा पत्ती के ऊपर, नर्सरी में भी लगता है, नर्सरी में भी। ये ये ऐसे पहले पत्ती नॉर्मल थी, फिर ऐसे धब्बे बढ़ना शुरू हुआ, फिर धब्बे बढ़ते गए, फिर और बढ़ते गए, फिर और बढ़ते गए, फिर और बढ़ते गए, एक दिन ये हालत हो गई, एक दिन वो हालत हो गई है। ये देखो क्रम से है, पहले कुछ भी नहीं था, फिर थोड़े धब्बे आए, फिर थोड़े और आए, फिर थोड़े और आए, फिर थोड़े और आए, और लास्ट में तो पूरी की पूरी पत्ती ही गल गई, धब्बे धब्बे हो गए। तो नर्सरी में भी नुकसान करता है, खेत में भी नुकसान करता है, यानी कि छोटे पौधों को भी नुकसान करता है, बड़े पौधों को भी नुकसान करता है। पत्तियों को झुलसा देता है। देखो आखिरी में तो पत्ती पूरी की पूरी क्या हो गई, झुलस गई। पत्तियों को झुलसाता है, पत्तियों पे, तनों पे फ्लूम्स है ना, प्लूम्स, प्लूम्स बोलते हैं, स्पॉट, फपोले, फपोले के आकार के प्लूम्स क्या होते हैं, फपोले टाइप में अंडाकार गहरे बुरे धब्बे आएंगे। ये 50% तक उपज को कम कर देता है। हाँ जल जाती है लास्ट में, जली जली लगेगी ना, झुलसना का मतलब जल गई। ज्यादा होता है ये कमजोर मृदाओं में, जिनमें न्यूट्रिएंट्स नहीं होते हैं, पोषक तत्व नहीं होते हैं, पुअर सॉइल्स होती है, उनमें ज्यादा होता है। इसलिए इसको गरीब आदमी का रोग भी कहते हैं। गरीब आदमी का रोग, जी हां, यह है गरीब आदमी का रोग। डायग्राम सही इसलिए नहीं दिख रहे क्योंकि आपका रिजोल्यूशन कम है बेटा, ठीक है, थोड़ा रिजोल्यूशन बढ़ा लो, हालांकि नेट ज्यादा खाएगा। डायग्राम बहुत क्लियर दिख रहे हैं, एक एक दिख रहा है, ऐसे कैसे एक एक दाना दिख रहा है।
ये ज्यादा कहां होता है? कमजोर सोइल में, जहां मतलब न्यूट्रिएंट्स कम होते हैं, इसलिए गरीब आदमी का रोग भी कहते हैं इसको। कंट्रोल, कंट्रोल के लिए लेते हैं मेटोमिनोस्ट्रोबिन, मेटोमिनोस्ट्रोबिन 500 एम एल पर हेक्टेयर, इसका कर देते हैं छिड़काव। तो ये भी, ये भी, ये भी बोले तो ब्राउन लीफ स्पॉट भी आ गया समझ में। दोबारा बताऊं, हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी कवक से होता है, सीसेम लीफ स्पॉट भी कहते हैं इसको, हेलमिंथोस्पोरियोज भी कहते हैं, या फिर कवक झुलसा भी कहते हैं। इसी की वजह से 1943 में बंगाल में भयंकर अकाल पड़ गया था, लाखों लोग, मतलब 10-12 लाख लोग मर गए थे। नर्सरी में भी लगता है, है ना, पत्ती पत्तियां वत्तियां झुलसना शुरू होती है, एक दिन झुलस झुलस के पूरी झुलस जाती है, 50% तक उपज कम हो जाता है। कम उर्वर मृदाओं में ज्यादा लगता है, मतलब कमजोर जो मिट्टियां होती है जिनके पास खाने को नहीं होता बढ़िया, उनमें ज्यादा लगता है, इसलिए इसको गरीब आदमी का रोग भी कहते हैं। और मेटामिनोस्ट्रोबिन 500 एम एल का कर देते हैं छिड़काव। रेस्ट कर लेते भाई मर्जी से। शीत ब्लाइट, अगली आ गई sheath blight, Rhizoctonia solani, solani, sheath blight, Rhizoctonia solani, Rhizoctonia solani. ये राइजोक्टोनिया सोलेनाई फंजाई से होता है। मृदा जनित भाई, ये देखो शीत ब्लाइट, लीफ की जो शीत है उसके अंदर आ जाएगा ब्लाइट, मतलब झुलसी झुलसी लगेगी। मृदा जनित है, इसका कवक रहता है मिट्टी में, टुंगरो की तरह ही बोनापन आता है इसमें, टुंगरो टुंगरो उसकी तरह ही बोनापन आ जाता है, राइट है। कल्ले कम निकलते हैं, रंग उड़ जाता है पत्तियों का, फूल देरी से आते हैं, फूल बहुत लेट आते हैं। पेनिकल या इसकी जो बाली होती है ना वो छोटी रह जाती है या बंदे रह जाती है, मतलब उसमें दाने नहीं बनते हैं या आंशिक भरे हुए दाने होते हैं। कंट्रोल, नीम तेल तो तीन परसेंट, नीम का तेल तीन परसेंट, पंद्रह लीटर पर हेक्टेयर, या कार्बेंडाजिम पचास डब्ल्यू पी पांच सौ ग्राम पर हेक्टेयर का छिड़काव। अब यहां पर क्वेश्चन क्या याद करना है, ज्यादा भी नहीं हो तो शीत ब्लाइट होती है राइजोक्टोनिया सोलेनाई नामक फंजाई से, राइट है। बाकी तो कोई ज्यादा नहीं इसमें, भाई मिट्टी से हो रहा है, है ना, टुंगरों की तरह है, पेनिकल छोटे रह जाते हैं, पुष्प में देरी हो जाती है, दाने पूरे भरते नहीं है, एटसेट्रा। ठीक है बेटा, नीम तेल लेते तो ये भी कई बार चेंज कर सकते हैं आप, दूसरे भी ले सकते हैं, दूसरे भी ले सकते हैं, जरूरी नहीं यही ले। टुंगरो टुंगरो राइस में टुंगरो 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 श्याम रंग टुंगरो, टुंगरो डिजीज राइस टुंगरो या टुंगरो डिजीज, ये वायरस से होता है, वायरस से होता है, वायरस से होता है। वायरस जिसका नाम होता है राइस टुंगरो बेसिलीफॉर्म वायरस, आरटीबीवी। कौन सी BV? RTBV. Rice, R for rice, T for tungro, B for bacilliform, V for virus, इससे होता है। या फिर एक वायरस आता है rice tungro spherical virus, rice spherical tungro virus, और इसको चेक करते हैं एलिसा टेस्ट से। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई ये वायरस है या क्या है, इसको टेस्ट करने का जो तरीका आता है ना, वो एलिसा टेस्ट कहलाता है। तो टुंगरो हो टुंगरो, राइस टुंगरो बेसिलीफॉर्म वायरस से, टुंगरो या टुंगरो राइस टुंगरो स्पेरिकल वायरस से चेक करेंगे एलिसा टेस्ट से, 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 राइट। हाँ, इसको फैलाने वाला पहले बात कर लिया अपन ने, इसको फैलाने वाला कौन? Leaf hopper, green leaf hopper है ना भाई, ग्रीन लीफ हॉपर नेफोटेक्टिस वायरसेंस, ये इसको फैलाता है। क्या करता है? हमेशा वायरसों का एक ही धंधा है, राम राम जपना, है ना, रंग उड़ा दो, अपना नहीं दूसरों का। तो ये पत्तियों का रंग उड़ा देते हैं, देखो पत्तियां हो गई रंग उड़ी हुई, ग्रोथ को रोक देते हैं, ग्रोथ को रोक देते हैं, दाने इनके जो है ना बंदे बंदे हो जाएंगे, अच्छे नहीं होंगे, और पुष्पन होता है देरी से, देरी से रे बाबा देरी से, तो पत्तियों का रंग उड़ जाता है। तो टुंगरो हो टुंगरो, पत्तियों को रंग उड़ रो, टुंगरो हो टुंगरो, पौधे की वृद्धि कम, टुंगरो हो टुंगरो, टिलरिंग भी कम, और बंदे आंशिक भरे हुए दाने, और पुष्पन में हो जाता है देरी। हाँ सही में कह रहे हो, वायरस का पता लगाने के एलिसा टेस्ट करते हैं, हमारे भी करते हैं, एनिमल्स में भी करते हैं बेटा। कंट्रोल, तो कुछ तो रोगरोधी किस्में, आओ मैं दिखाता हूं रोगरोधी कौन कौन सी किस्में। आई आर छत्तीस में टुंगरो नहीं लगता, आई आर पचास में टुंगरो नहीं लगता, लगता लगता लगता, राइट। और सूर्य एडीटी थर्टी सेवन में नहीं लगता, सुरेखा में नहीं लगता, सुरेखा में भी नहीं लगता। आई आर छत्तीस टुंगरो नहीं लगता, आई आर पचास टुंगरो नहीं लगता, एडीटी थर्टी सेवन टुंगरो नहीं लगता, सुरेखा सुरेखा टुंगरो नहीं लगता, पौन मानी पौन मानी टुंगरो नहीं लगता, वाइट पानी वाइट पानी टुंगरो नहीं लगता, को फोर्टी फाइव को फोर्टी एट टुंगरो नहीं लगता। विक्रमा आर्या, कौन सा आर्या? विक्रमा आर्या।
विक्रमा आर्या। तो विक्रमा आर्या ये पहली रोधी है, एक भरणी है, इनमें नहीं लगता ठुंगरो टुंगरो टुंगरो आई आर छत्तीस में। अब इसको कंट्रोल, मैंने कहा था वायरसों का नहीं होता है कंट्रोल, कंट्रोल होते हैं उसके वाहक जो उनको फैलाने वाले होते हैं। तो लीफ हॉपर को करते हैं कंट्रोल, किससे? डाइमिथोएट 25 डब्ल्यू डी जी से, वाटर डाइजेस्टिबल ग्रेन्यूल्स, ठीक है बेटा, पानी में घुलने वाले दाने होते हैं उनसे करते हैं 100 ग्राम्स पर हेक्टेयर, या फिर फोरेट, फोरेट ले लेते हैं 10 जी, जी बोले तो ग्रेन्यूल्स, जी बोले तो ग्रेन्यूल्स। 10% तो केमिकल होता है फोरेट में और वो दानों के रूप में होता है। ग्रेन्यूल्स क्या होते हैं? दाने, वो दाने। या फिर ये कितने लेते हैं? एक केजी पर हेक्टेयर, या फिर ले लेते हैं कार्बोफ्यूरॉन थ्री जी, तो थ्री परसेंट हो गया केमिकल, और जी का मतलब क्या हो गया? ग्रेन्यूल्स। ग्रेन्यूल्स क्या होता है? दाने। तो ये साढ़े तीन के जी ले लेते हैं, खड़ी फसल में ही डाल देते हैं। तो मर जावे गोली हो पर रुक जावे लो टुंगरो टुंगरो अड़कता अड़कता। ये किसको मारने की साजिश है? उसको फैलाने वाले को, उसको फैलाने वाले को मारने के लिए यूज किया जाता है। ये सारा खेल उसी के लिए रचाया जाता है, राइट है भाई। अब आ गया sheath disease. This is the sheath disease. Sheath disease ये होती है सार्कोक्लेडियम ओराइजी नामक फंजाई से। ज्यादा लंबी चौड़ी नहीं, छोटी सी है। सार्कोक्लेडियम ओराइजी नामक कवक से होती है। पत्तियों पर अनियमित आकार के धब्बे पड़ जाते हैं, जगह जगह पत्तियों पे धब्बे मिलेंगे, राइट। और फ्लेग लीफ का रंग उड़ जाएगा। कितने बच्चे फ्लेग लीफ जानते हैं? फ्लेग लीफ होती है द लास्ट लीफ, यहां मैंने लिखा तो दिख रहा है किसी को? नहीं दिख रहा होगा। The last leaf to emerge in the cereal plants. भाई जो आखिरी आखिरी पत्ती निकलती है ना, सारों को ढक लेती है फिर वो। आपने देखा कभी आप गेहूं में इनमें देखना एक पत्ती आती है जो सबको ढक लेती है, उसको उसको बोलते हैं फ्लेग लीफ। तो the last leaf to emerge in a cereal plants, कि जो द, अनाज वाली फसलें होती है उसकी आखिरी जो पत्ती निकलती है उसको फ्लेग लीफ कहते हैं। और ज्यादातर जो एरिया है ना पत्तियों का, वो सबसे ज्यादा इसी का होता है। ये 52% तक तो फोटोसिंथेसिस करती है। जितना फोटोसिंथेसिस होता है ना बेटा, फोटोसिंथेसिस जितना होता है, हो रहा है, नीचे वाला दिख रहा है? नहीं दिख रहा वैसे, नहीं ये तो दिख ही रहा है ना, ये फ्लेग लीफ है। ये लास्ट वाली जो पत्ती निकलती है ना इसको फ्लेग लीफ कहते हैं। इसका पूरी का रंग उड़ जाता है। फ्लेग लीफ क्या बताई मैंने? लास्ट वाली पत्ती जो सबसे ज्यादा जगह रखती है, सबसे बड़ी होती है, वो सबको ढक के रखती है, वो वाली फ्लेग लीफ होती है। और ज्यादातर काम इसी से होता है, प्रकाशन यही करती है ज्यादा, राइट है। तो इसको ये इसका रंग उड़ जाता है, इसका क्या उड़ जाता है? रंग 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 रंग। देखो तो पत्तियां अनियमित होगी, फ्लेग लीफ का रंग उड़ गया।
ओ मन कंट्रोल करा दो जी, कंट्रोल करा दो जी। बेटा समझ में आने के लिए दिमाग चाहिए, तब समझ में आता है। ऐसे राह चलते इंसानों को समझ में नहीं आता है। समझ में आ गया? नहीं आया, ये भी नहीं आया और आएगा भी नहीं, लिख लेना इसको, कभी नहीं आएगा। जो आदमी ये सोचता है ना मेरे समझ में नहीं आता, उसके कभी जिंदगी में आता भी नहीं है। इसलिए आराम कर, रेस्ट कर, जिंदगी तबाह कर, कर ही रहा है और क्या बच गया। जा बेटा, कबूतर जा जा जा, कबूतर जा, राइट। <laughs> चलो हंस लेना चाहिए ना बाजी थोड़ा। जा जा। धान का उफरा रोग, धान का उफरा रोग वेरी मोस्ट डिजीज है, ये होती है एक निमेटोड से, जिसका नाम होता है डाइटिलेंकस अंगस्टस, डाइटिलेंकस अंगस्टस, डाइटिलेंकस अंगस्टस। मानस अगली का लिंक डलवाओ फटाफट, जल्दी बोल, हॉर्टिकल्चर। डाइटिलेंकस अंगस्टस निमेटोड से होता है। जस्ट ही होल्टी चालू होने वाली बेटा, जस्ट है ना। डाइटिलेंकस अंगस्टस निमेटोड करता है इसको। गहरे पानी वाली है, ऐसे हो जाती है हालत। गहरे पानी वाली फसलों में ज्यादा नुकसान करता है, जहां ज्यादा पानी भरते हैं ना धान में, वहां ज्यादा हो जाता है। मोजेक टाइप के लक्षण दिखते हैं, मतलब पत्तियों का मोजेक लक्षण जानते हो, पत्तियां पीली हो गई, पादप छोटा रह गया, उसको बोलते हैं मोजेक, राइट। आ गया क्या? पत्तियों पर भूरे या गहरे भूरे रंग के बन जाते हैं धब्बे, भूरे भूरे से धब्बे हो जाते हैं। और क्या बताया मैंने, गहरे पानी वाले में ज्यादा होता है, पत्तियों पर मोजेक या हरीमा हीनता आ जाती है। आओ निमेटोड मारे, तो इसका कंट्रोल करते हैं बिनोमिल या कार्बोफ्यूरॉन थ्री जी से। अरे ओ सॉरी, अभी किसका, हाँ वीड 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 वाली लगी, सॉरी सॉरी वीड लगी, वीड का टाइम है ना, मैं भूल गया। हाँ वीड लगी बेटा, वीड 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 का टाइम, राइट है भाई। तो बिनोमिल या कार्बोफ्यूरॉन थ्री जी, उसको बोल के मानस कहीं वो दोबारा नहीं डलवा दे कि खरपतवार वाली लगी। बाईस के जी पर हेक्टेयर डालते हैं भाई, भूल गया बेटा, भूल गया। लास्ट आ गया, वेरी लास्ट, बोले तो हाँ डाइटिलेंकस अंगस्टस सूत्रकृमि बहुत ज्यादा मोस्ट है, तो वेरी वेरी मोस्ट है बेटा, डाइटिलेंकस अंगस्टस करता है उफरा डिजीज। लास्ट आ गया फाल्स स्मर्ट, वीड लिया, वीड फाइल का है, हम्म हो गया। और कहीं वो दूसरी ने डाल दी, वीड के लिए बोलना उनको, पहले उसको चले बेटा। अरे भाई हो गया भाई। तो लास्ट आ गया फाल्स स्मर्ट, ये होता है अस्टिलेजिनोइडी विरेंस नामक फंजाई से, इसको डायरेक्ट ऐड नहीं चलाना, ठीक है। दाने पीले, दाने तो पीले पीले, देखो आप फाल्स स्मट में देखो दाने कितने पीले हुए हैं, जैसे कोई हल्दी लगा गया हो इनको, राइट। दानों पे कोई हल्दी लगाएगा ऐसे पीले हो जाते बस। ये हो गया आपका फॉल्स स्मट, मास ऑफ, देखो mass of yellow fruiting bodies, तो धान तो पूरो हो गयो रे बापू। बाकी तो मैंने सारा पहले ही पढ़ा दिया, आज लाइन टू लाइन धान पूरा हो गया है। बहुत बहुत धन्यवाद। सिर्फ और सिर्फ एक ही मिनट बाद में फिर से लौट रहा हूं एक हल्के से ब्रेक के बाद वीड के साथ। तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय राजधानी, सत श्री अकाल, सब्बा खैर, वाहे गुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, राम राम साहब।